फ्रेंड्स, मैं और पुनीत यहाँ बड़े स्क्रीन पे movie देखने आए हैं। पंजाबी movie है, उसका नाम है नी मैं सस कुटनी। अब सस तो मेरी है नहीं, मैं किसको कुटूँगी, पर चलो जी movie Enjoy करेंगे। और हम जल्दी आ गए हैं, पूरा cinema हॉल खाली है। आप देखें इतना बड़ा cinema हॉल यहाँ से आए हैं, यहाँ से आए हैं, पूरा cinema हॉल अभी खाली है। यहाँ का देखिए व्यू आप लोग। और ये बैठी है मेरी पुनीत। और हम क्या खा रहे हैं, नेचोस और हेलपीनोस, और साथ में उनकी डिप जो होती है वो खा रहे हैं। और ये स्वीट और सॉल्टेड पॉपकॉर्न हमने आ, साथ लिए हैं कि ये फिल्म के दौरान, और अभी बैठे हुए हम लोग खाते जाएंगे और <laughs> साथ में अपनी अपनी ड्रिंक हम लोग, ये देखो जी मैं ले आई हूँ अपनी ड्रिंक। और नाइस लेदर सीट्स हमारी, देखो कितनी बड़ी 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 नाइस लेदर सीट्स हैं और बहुत कंफर्टेबल होती हैं यहाँ पे। और cinema ये बहुत नाइस, बहुत बड़ा। और कई बार जो इससे भी बड़े स्क्रीन वाले हैं ना, वहाँ पे इंग्लिश मूवीज़ लगती हैं और इतना मज़ा आता है उसमें देखने में, क्योंकि अभी तो आप देख रहे हैं कि स्क्रीन बिल्कुल सामने है, लेकिन फिर ये साइड में जो आपको स्टार और लाइनें नज़र आ रही हैं ना, फिर पिक्चर ना वहाँ सामने स्क्रीन से होके लेफ़्ट साइड में और यहाँ राइट साइड में इस तरफ आती है। तो इतना कमाल का वो cinema होता है जब पिक्चर दोनों तरफ ऐसे इधर भी नज़र आती है, ज़्यादा लेफ़्ट साइड का होता है। और ऊपर देखें जी इनका व्यू, जैसे स्टार्स आसमान में और आप आसमान के नीचे बैठे हो और यहाँ पे ये सितारे चमक रहे हैं। बहुत प्यारा सीन होता है और इतना मज़ा आता है, इतना मज़ा आता है ना movie देखने का। और अक्सर मैं और मेरी बेटी हम लोग यहाँ पे movie देखने आते हैं। तो मैंने कहा कि अभी तो हम देख के कम से कम ये इसकी वीडियो बना के आपको बता सकते हैं, बाद में सब लोग आ जाएंगे तो फिर नहीं बना पाएंगे। और अभी के लिए आपको बता दूं कि आज हम अपना वीकेंड Enjoy कर रहे हैं और खूब मज़ा आ रहा है। और काश कुछ दोस्त भी साथ होते, मेरी कज़न साथ होती और हम लोग और भी ज़्यादा Enjoy करते। लेकिन चलें कोई बात नहीं, अक्सर मैं और बेटी ऐसे अकेले ही जहाँ जाना होता है हम लोग जाते हैं और खूब Enjoy करते हैं।
तो इस तरफ भी ऐसे है और यहाँ से इधर बैक से होता है जो आ, वो चलाते हैं ना जब फिल्म तो वहाँ से ऊपर से उसका सारा फिर स्क्रीन के ऊपर आता है। तो ये इनका बैक डोर है इनके ऑफिसेज वगैरह में जाने का। तो ये बैक की सीट सीट सबकी एक जैसी है, ऐसा नहीं है कि कोई बैक वाली ज़्यादा महंगी है या कुछ ऐसे है, ऐसा कुछ नहीं है। ओके दोस्तों, आप भी ऐसे वीकेंड पे जाके Enjoy किया करो। थोड़ा सा रिलैक्स करना चाहिए लाइफ में, हर वक्त काम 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 बहुत मुश्किल होता है ज़िंदगी को ऐसे काटना। Enjoy करो तो ज़िंदगी आराम से कट जाती है। मिलेंगे फिर कभी किसी और वक्त, अगर हम कुछ कर रहे होंगे तो फिर आपको दिखाएंगे। ओके जी, बाय फॉर now.